भगवान के यश्कीर्टन की महिमा और देवर्षि नारद जी का पूर्वचरित्र सूत जी कहते हैं तदनंतर सुख पूर्वग बैठे हुए वीणा पाणी परम यशस्वी देवर्षि नारद ने मुस्कुरा कर अपने पास ही बैठे ब्रह्मःष व्यास जी से कहा नारद जी ने प्रश्ण किया महाभाग व्यास जी आपके शरीर एवं मन दोनों ही अपने कर्म एवं चिंतन से संतुष्ट है ना अवश्य ही आपकी जिग्यासा तो भली भादी पूर्ण हो गई है क्योंकि आपने जो यह महाभारत की रचना की है वह बड़ी ही अद्भुत है वह धर्म आदी सभी पूरुशार्थों से परिपूर्ण है सनातन ब्रह्मतत्तो को भी आपने खूब विचारा है और जान भी लिया है फिर भी प्रभु आप अक्रितार्थ पूरुष्ट के समान अपने विशे में शोग क्यों कर रहे है व्यास जी ने कहा आपने मेरे आपका ज्यान अगाध है आप साक्षात ब्रह्मा जी के मानस पुत्र है इसलिए मैं आपसे ही इसका कारण पूछता हूँ नारज जी आप समस्त गोपनी रहस्यों को चानते हैं क्योंकि आपने उन पुरान पुरुष्ट की उपासना की है जो प्रकृति पुरुष्ट दोन आप सूर्य की भाती तीनों लोकों में भ्रवन करते रहते हैं और योग बल से प्राण वायू के समान सब के भीतर रहकर अंतह करणों के साक्षी भी हैं योगा अनुष्ठान और नियमों के द्वारा परब्रम्ह और शब्रम्ह दोनों की पूर्ण प्राप्ति कर लेने पर मुझमें जो बड़ी कमी है उसे आप क्रिपा करके बदलाईए नारज जी ने कहा व्यास जी आपने भगवान के निर्मल यश्का गान प्रायह नहीं किया मेरी ऐसी मानता है कि जिससे भगवान संतुष्ट नहीं होते वह शास्त्र या ज्यान अधूरा है आपने धर्म आद की पुर्शार्थों का जैसा निरूपन किया है भगवान श्री क्रिष्ण की महिमा का वैसा निरूपन नहीं किया जिस वानी से चाहे वह रस भावव Οलंकारादि से युप्त ही क्यों नहों जगत को पवित्र करने वाले भगवान श्री कृष्ण के यश्का कभी गान नहीं होता, वह तो कववों के लिए उच्छिष्ट फेकने के स्थान के समान अपवित्र मानी जाती है। मान सरोवर के कमनीय कमलवन में विहरने वाले हंसों की भाती ब्रह्म धाम में विहार करने वाले भगवत चरणार विंदाश्रित परम हंस भक्त कभी उसमें रमन नहीं करते। इसके विपरीत जिसमें सुन्दर रचना भी नहीं है और जो दूशित शब्दों से युग्त भी है परंतु जिसका प्रतेक श्लोक भगवान के सुयश सूचक नामों से युग्त है वह वानी लोगों के सारे पापों का नाश कर देती है। क्योंकि सत्पुरुष ऐसी ही वानी का श्रमन गान और किर्टन किया करते हैं। वह निर्मल ग्यान भी जो मोक्ष की प्राप्ति का साक्षात साधन है यदि भगवान की भक्ति से रहित हो तो उसकी उतनी शोभा नहीं होती। फिर जो साधन और सिध्धी दोनों ही दशाओं में सदा ही अमंगल रूप है वह काम्य कर्म और जो भगवान को अरपन नहीं किया गया है ऐसा अहेतुक निश्काम कर्म भी कैसे सुशोबित हो सकता है। महाभाग व्यास जी आपकी दृष्टी अमोग है आपकी कीर्थी पवित्र है आप सत्य परायन एवं दृढ़ व्रत हैं इसलिए अब आप संपूर्ण जीवों को बंधन से मुक्त करने के लिए समाधि के द्वारा अचिंत शक्ति भगवान की लिलाओं का स्मरण भगवान की लिला के अतिरिक्त और कुछ कहने की इच्छा करता है वह उस इच्छा से ही निर्मित अनेक नाम और रूकों के चक्कर में पढ़ जाता है उसके बुद्धी भेदभाव से भर जाती है जैसे हवा के जखोरों से दगमगाती हुई डोंगी को कहीं भी ठहरने का ठोर नहीं मिलता वैसे ही उसकी चंचल बुद्धी कहीं भी स्थिर नहीं हो पाती संसारी लोग सभाव से ही विश्यों में फसे हुए हैं धर्म के नाम पर आपने उन्हें निंदित सकाम कर्म करने की भी आज्या दे दी है यह बहुत ही उल्टी बात हुई क्योंकि मूर्ख लोग आपके वचनों से पूर्वोक्त निंदित कर्म को ही धर्म मानकर यही मुख्य धर्म है ऐसा निश्य करके उसका निशेद करने वाले वचनों को ठीक नहीं मानते भगवान अनंत हैं कोई विचारवान ज्यानी पुरुष ही संसार की ओर से निवृत होकर उनके स्वरू भूप भूत परमानंद का नुभव कर सकता है अतह जो लोग पारमार्थिक बुद्धि से रहित हैं और गुणों के द्वारा नचाये जा रहे हैं उनके कल्यान के लिए ही आप भगवान की लेलाओं का सर्वसाधारन के हित की द्रिष्टि से वर्णन कीजिए जो मनुष्य अपने धर्म का परित्याक करके भगवान के चरण कमलों का भजन सेवन करता है भजन परिपक्व हो जाने पर तो बात ही क्या है यदि इससे पूर्व ही उसका भजन छूट जाए तो क्या कहीं भी उसका कोई अमंगल हो सकता है परन्तु जो भगवान का भजन नहीं करते और केवल स्वधर्म का पालन करते हैं उन्हें कौन सा लाब मिलता है वो धिमान मुनुष्य को चाहिए कि वह उसी वस्तु की प्राप्ति के लिए प्रैत्न करे जो तिनके से लेकर ब्रह्मा परियंत समस्त उची नीची यूनियों में करमों के फलसुरूप आने जाने पर भी स्व फेर से सबको सरवत्र सुभाव से ही मिल जाते हैं व्यास जी जो भगवान श्रे कृष्ण के चरणार विन्द का सेवक है वह भजन न करने वाले करमी मनुष्यों के समान दैवात कभी बुरा भाव हो जाने पर भी जन्म मृत्युमए संसार में नहीं आता वह भगवान के च पत्ति इस्थिति और प्रलय होते हैं वे भगवान ही इस विश्व के रूप में भी हैं ऐसा होने पर भी वे इससे विलक्षण हैं इस बात को आप स्वयम जानते हैं तथा भी मैंने आपको संकेत मात्र कर दिया है व्यास जी आपकी दृष्टी अमोग है आप इस बात को ज कल्यान के लिए जन्म ग्रहन किया है इसलिए आप विशेश रूप से भगवान की लिलाओं का कीरतन कीजिए विद्वानों ने इस बात का निरूपन किया है कि मनुष्य की तपस्या वेदाध्ययन यज्यानुष्ठान स्वाध्याय ज्यान और दान का एक मात्र प्रयोजन यही है कि पुन्यकीर्ति श्रीक्रिष्ण के गुणों और लिलाओं का वरणन किया जाए मुने पिछले कल्प में अपने पूर्व जीवन में मैं वेदवाधी ब्राम्वनों की एक दासी का लड़का था वे योगी वर्षा रितु में एक स्थान पर चातुर मास्य कर रहे बच्पन में ही मैं उनकी सेवा में नियुक्त कर दिया गया था मैं यद्यपी बालत था फिर भी किसी प्रकार की चंचलता नहीं करता था जितेंद्रिय था खेल पूद से दूर रहता था और आग्यानुसार उनकी सेवा करता था मैं बोलता भी बहुत कम था मेरे इस शील को देख कर समदर्शी मुनियों ने मुझ सेवक पर अत्यनता नुग्रह किया उनकी अनुमती प्राप्त करके बरतनों में लगा हुआ जूठन मैं एक बार खा लिया करता था इससे मेरे सारे पाप धुल गए इस प्रकार उनकी सेवा करते करते मेरा हिर्दय शुद्ध हो गया और वे लोग जैसा भजन पूजन करते थे उसी में मेरी भी रुची हो गई प्यारे व्यास जी उस सत्संग में उन लीला गान परायन महात्माओं के अनुग्रह से मैं प्रती दिन श्री कृष्ण की मनोहर कथाएं सुना करता शद्धा पुर्वक एक एक पद श्रमन करते कर महामुने जब भगवान में मेरी रुची हो गई तब उन मनोहर कीर्थी प्रभु में मेरी बुद्धी भी निश्चल हो गई उस बुद्धी से मैं इस संपूर्ण सत्थ और असत्रूप जगत को अपने परब्रह्म सुरूप आत्मा में माया से कल्पित देखने लगा इस प्रकार शरद और वर्षा इन दो रितियों में तीनों समय उन महात्मा मुनियों ने श्री हरी के निर्मल यश्का संकीर्थन किया और मैं प्रेम से प्रत्तेक बात सुनता रहा अब चित के रजोगुण और तमोगुण को नाश करने वाली भक्ति का मेरे हर्दे में प्रादुर्भाव हो गया मैं उनका बड़ा ही अनुरागी था विनई था उन लोगों की सेवा से मेरे पाप नश्ट हो चुके थे मेरे हर्दे में शध्धा थी इंद्रियों में सैयम था एवं शरीर वाणी और मन से मैं उनका अज्ञाकारी था उन दीन वत्सल महात्माओं ने जाते समय कृपा करके मुझे उस गुहितम ज्यान का उपदेश किया जिसका उपदेश स्वयम भगवान ने अपने श्री मुख से किया है उस उपदेश से ही जगत के निर्माता भगवान श्री कृष्ण की माया के प्रभाव को मैं जान सका जिसके जान लेने पर उनके परमपद की प्राप्ती हो जाती है सत्य संकल्प व्यास जी पुर्षत्तम भगवान श्री कृष्ण के प्रति समस्त कर्मों को समर्पित कर देना ही संसार के तीनों तापों की एक मात रौशदी है यह बात मैंने आपको बतला दी प्राणियों को जिस पदार्थ के सेवन से जो रोग हो जाता है वही पदार्थ चिकित्सा विदी के अनुसार प्रयोग करने पर क्या उस रोग को दूर नहीं करता इसी प्रकार यद्यपी सभी कर्म मनुष्यों को जन्मम्रिक्तुरूप संसार के चक्र में डालने वाले हैं तथा पी जब वे भगवान को समर्पित कर दिये जाते हैं तब उनका कर्म पनाही नष्ठ हो जाता है इस लोग में जो शास्त्र विहित कर्म भगवान की प्रसंता के लिए किये जाते हैं उन्हीं से पराभक्तियुक्त ज्यान की प्राप्ति होती है उस भगवदर्थ कर्म के मार्ग में भगवान के आज्यानुसार आचरन करते हुए लोग बार-बार भगवान श्री कृष्ण के गुण और नामों का कीरतंधा समरण करते हैं प्रभो आप भगवान श्री वासुदेव को नमस्कार है। हम आपका ध्यान करते हैं। प्रद्युम्न, अनिरुद्ध और संकर्षण को भी नमस्कार है। इस प्रकार जो पुरुष चतुर व्यूहरूपी भगवन मूर्तियों के नाम द्वारा प्राकृत मूर्ति रहित अग्य पुरुष का पूजन करता है। उसी का ज्यान पूर्ण एवम यथार्थ है। ब्रह्मन, जब मैंने भगवान की आज्यां का इस प्रकार पालन किया। तब इस बात को जानकर भगवान श्री कृष्ण ने मुझे आत्म ज्यान अईश्वर्य और अपनी भाव रूप का प्रेमा भक्ति का दान किया। व्यास जी, आपका ज्यान पूर्ण है। आप भगवान की ही कीर्ति का, उनकी प्रेममई लीला का वर्णन कीजिए। उसी से बड़े बड़े ज्यानियों की भी जिग्यासा पूर्ण होती है। जो लोग दुखों के द्वारा बार बार रहे हैं। उनके दुख की शान्ती इसी से हो सकती है और कोई उपाय नहीं है।